आज हम आपको लिए चलेंगे एक ऐसे आवसर की कुछ जलकियों तक जिसको लेकर भारत से प्रेम करने वाले भारत मंदपम के गातन समारों के साक्षी बन के गर्व कानुपव करेंगे पर जहां भारत ने पूरे विश्व को शान्ती का संदेश दिया है वसुदेव कुटुम वकम की बात कहते हुए सारा विश्व एक परिवार है उस तरह की भावना की बात भारत से आई है वहीं भारत धरती को मां के कर समोदित करने की परमपरा के साथ भी जोड़ा रहा है जो कुछ भी हमें जो स्तरता हमें मिली है जो जीवन हमारा है तरती मा के प्रती करतकेता होना स्वागवएक है पर क्या वो हमारे व्यभार में है और जब हम कृषी की तरह बढ़ते हैं तो किस तरह के फर्टिलाइजर का उप्योग करते हैं उनसे क्या अस्वर हो रहा है तो ये सारी बात है कैसे आज के वाईनांगर से जोड़े हुई है इसके लिए भारत मंदपम जेसी स्विवस्था का निर्वान कई दशक पहले हो जाना चाहिए था लेकिन शायद मुझे लगता है बहुत से कारे काम मेरे हाथ में ही लिखे हुए है और हम देखें हैं दुनिया में किसी देश में अगर एक अलिम्पिक समीट होता है पूरी दुनिया में उस देश का प्रोफाइल एक दम से बदल जाता है आज के विश्व में इन चीजों का महत्मय बहुत बड़ा हो गया है और देश का प्रोफाइल भी बहुत माइने रखता है और ऐसी ही विवस्ता हैं जो कुछ इन कुछ उसमें बैल्यू एडिशन करती हैं लेकिन हमारे देश में कुछ अलग सोच के लोग भी हैं नकारात्मग सोच वालों की कोई कमी तो है नहीं हमारे यां इस निर्मान को रोकने के लिए भी नकारात्मग सोच वालों ने क्या क्या कोशी से नहीं की खुब दुभान मचाया अतालतों के चक्कर कटेंगे लेकिन जहां सत्य होता है वाहिश्वर भी होता है लेकिन अभी यह सुन्दर परिसर आपके जांखों के सामने मौजूद है कि दरसल कि कुछ लोगों की फित्रत होती है हर अच्छे काम को रोकने की टोकने की कि अब आपको याद होगा जब करतवेपत बन रहा था तो नजाने क्या-क्या कथाई चल रही थी फ्रंट पेज पर ब्रेकिंग न्यूज में क्या कुछ चल रहा था अधालत में भी नजाने कितने मामले उठाए गए थे लेकिन जब अब करतवेपत बन गया वे लोग भी दभी जुबान में कहले रहा अच्छा हुआ है कुछ देश की शोभा बढ़ाने वाला है और मुझे विश्वास है कुछ समय बात भारत मंडपम के लिए भी बोटोली खुल करके बोले अना बोले लेकिन फीतर से तो स्विकार करेगी और हो सकता है किसी एक समारों मैं यहां आकर के लेक्चर देने भी आ जाएंगे भारत से जुड़ी हुई हर बात के साथ में जुड़ कर जहां प्रेरणा की बात है वो और जहां चिंतन और चिंता की बात है वो सब साथ साथ चलते हैं भारत विविता से परिपून देश है तो कही एक राज्य में बहुत लंबे समय से उपध्रव थमने का नाम नहीं ले रहे और वही सुर्खिया बन जाती हैं जहां भारत की बात आती है तो विश्छों में और कई देशों में इसमर्श कारएओं वहीं उन समस्याओं की तरफ ध्यान दिलाती है, जिसकी तरफ नकिवल, भारत वासी होगा, बलकि पूरी मानवता का ध्यान दाना चाहिए, तो वो उच्छा से भर देती है, और ऐसे अगर भारत की प्राहने तो भी स्वय उपस्तित हूँ, तो कहना ही क्या है, तो देखते हैं, ये जिसमें रसमयता से, स्रजन शीलता से, जिस तरह से फर्टिलाइजर्स के उपियोग के द्वारा थोड़े समय लाब प्राप्त करके, लंबे समय का नुकसान आने वाली प्यूरियों के लिए भूमी की उरवरा शक्ती के साथ छेड़खानी करके हम कर रहे हैं, उसके वारे म अधियान से, अन्य लोगों के साथ प्रिजांद्री मौदा ने भी देखा, ये जलकियां मद्य प्रदेश से. काली प्रिजा खब येशा काली करुग्थ्चे लिए अन्य फखर शेयाभ whats ब्रड़खने वर्ड़ से, इसे, आज ऴूमी tendzeniu धिले कर व North फ्रिड़ू. भिपर्वश्य मद्यर हे हम का मरत मैं हजारों साल से बिना रुके बिना थके आप सभी का बच्चों की तरह पालन पोशन कर रही हूं मैं तब ही थी जब आप लोग नहीं थे और मैं तब ही रहूंगी जब आप लोग नहीं रहेंगे पर अब ऐसा लगता है कि मैं ठक रही हूं आपकी धर्ती माँ ठक रही है रसायनों का छड़काप रासायनिक खाथ और इन सब के कारण पानी इवब हवा में जहरीला पन यही कारण है कि मैं ठक रही हूं क्या आप जानते हैं कि इन रसायनों के जहरीले पन से मेरी मिट्टी वैसे ही चलती है जैसे आपके शरीर पर कोई तेजाव डालते लगता है मेरे बच्चों को मेरे दुख का अंदाज़ा नहीं है मेरी मिट्टी पंजर हो रही है यह रसाए मेरी मिट्टी के उपचावपन को खटपकर रहे है और और उसे पाई जाने बाला नमक मेरे शरीर पर मिर्च की तरह जल रहा है मेरी फसलों की पैदावार कम हो रही है मैं धीरे धीरे और ठक रही हूँ लेकिन अब मुझे याद आता है कि पहले मैं बहुत सुंदर थी बहुत प्रसंद थी हमेशा हस्ती थी मुझे अब भी याद है मैं तुम्हारी मा सुंदर क्यों न होती मुझे तो सुंदर होना ही था क्योंकि बीते जमाने में आप मेरे बच्चे ही तो अपनी मा के रखवाले थे आप लोग प्राकृते खेती करते थे और फिर हमारी सभेता में तो प्रार्थ्णामे धरते कल्यान की है ओम द्यव शान्ति ही अंतरिक्षः शान्ति ही फ्रित्विय शान्ति ही O अनस्पते यह शान्ति ही ओम शान्ति ही शान्ति ही शान्ति ही शान्ति ही नदिया जंगल जरने परबत रखना इन्हें सवार के इनको रॉंदा दुन न बचोगे धर्ती कहे पुकार के बे मौसम की पर्शा होती कहीं बिमिती बंजर मिती और भितपती धर्ती कहे पुकार के हजारों साल से मनुष्य धर्ती की गोद में रहता आया है लेकिन आज मैं आपसे पूछती हूँ कि आपने इसके बदले धर्ती मा को क्या दिया ये जहरीले रसायन और प्राकृतिक खाट जो मिट्टी को बंजर कर रहे हैं उर्वरक्ता को बर्बाद कर रहे हैं आप अच्छी पैदावार के लालच में जो रासायने खाट अपने खेतों में डाल रहे हैं वो अभी तो लाब देगी लेकिन लंबे समय में उसी रासायने खाट का नुकसान भी है रासायने खाट जहर समान है और तो और फसलों में पानी की खपर भी बढ़ गई है जिससे खेती की लागत बढ़ रही है और पानी का सर्थ जमीन के काफी नीचे जा रहा है बच्चों मैं तुम्हारी मा हूँ मैंने तुभे सुक से जीदे के लिए पर्याप संसादन दिये हैं पर तुम्हारे लालच के पूर्ती के लिए नहीं दिये ऐसा लगता है कि थोड़ी सी अधेक पैदावार और अपने लालच के लिए आप सब अपनी अगली पीड़ी अपने बच्चों के भविष्य के बारे में सोचना भूल गये हैं सोचो चा तुम अपने बच्चों को ऐसे खेट देना चाहते हो जो बंजर हो अरे तुम तुम तो विंदी की बेटी हो मध्य प्रदेश की बेटी हो भारत की बेटी हो आओ तुम ही मेरे बच्चों को कुछ बताओ धर्ती मां हम तो अपने बिंद के सबय जनन का केवल इतने कहे चाही थे कि प्राकृतिक खेती या समय के माग बन चुकी है प्राकृतिक खेती या उद्देश के साथ हो थै कि जवने जमीन अओ हमरे मिट्टी के उर्वरक्ता बनी रहा है हम सबका प्रक्रिती के साथ मिर्चु चैसर प्योहार करें चाही हम अपना से आमेवाली पीजी के तरों से या विशे का ध्यान दाई के सुने अओ देखे के विंती करी थे अभी न संभले मेरे बच्चे तो फिर तुम पच्चताओगे नैचुरल फार भी न हुई तो हाथ धरे रह जाओगे मा का शोशड कौन है करता कौन है मिट्टी जहर सभरता जब से जैवित खाद को छोड़ा खुशाली से नाता तोड़ा अभी न संभले मेरे बच्चे तो फिर तुम पच्चताओगे लेकिन धर्ती मा आपको सुरक्षित और प्रसन रखने का उपाय क्या है एक ही उपाय है धर्ती एक परिवार एक भविश्य एक इस मूल मंत्र को आत्मसाथ कर लो प्राकृतिक संसाधन को बचाओ प्राकृतिक खेती को अपनाओ और परंपरागत देसे पद्धती से जैसे गो आधारित उत्पाद, जीवाम्रित, बीजाम्रित, पंचगव्य, गो मूत्र छाच का उप्योग करो ताकि मिट्टी की उत्पादक्ता बनी रहे याद रखना, मैं माटी हूँ, मा होना मेरे नाम में बसा है पोशन करने के लिए ही मैंने जन्म लिया है करोणों सालों तक धर्ती पर सासों की डोर आगे बढ़ाई पेट भरा जब सबका, तभी मैंने संतुष्ठी पाई वो मा हूँ मैं सबकी, जिसने जन्म न देकर भी जीवन संभव बनाया अनदाता मेरे पुत्र किसान, तुमने ही तो इसमें मेरा साथ निभाया दिन राज सीच पसीने से मुझको, हर मू तक रोटी पहुचाई जब तुमने माथे मुझे लगाया, मैं हर्याली बनकर मुसकाई मिट्टी बंजर होने से, या धर्टी के नुकसान से किसी एक देश, एक द्वीब, एक समाज, या एक धर्म का नुकसान नहीं है बलकि सभी का है, क्योंकि सभी आपस में बंधे है धर्टी के शिंखला तूटी, माला तूटी, सब बिखर जाएंगे, सब खत्म हो जाएंगे धर्टी एक परिवार के जैसी, सब का भविश्य है के वले बचे की धर्टी सभी बचेंगे, जीवन पत्थ की माला ये अरे जीवन पत्थ की माला ये हीरा मानिक पन्ना मोटी, माना सब के रूप अने हीरा मानिक पन्ना मोटी, माना सब के रूप अने अरे बचे की धर्टी सभी बचेंगे, जीवन पत्थ की माला ये कहते हैं हमारी कथनी और करनी में अन्तर नहीं होना चाहिए, कहते हैं हम जिन उपदेशों, संदेशों को सुनते रहे हैं, वो सिर्फ हमारे जबान पर ही नहीं है, वो होरे आच्रण में भी आएं और अभी अभी जो प्रस्थमती आपने देखी जिसमें फर्टी राइजर से होने वाले बड़े विशाल रूप से एक प्रकोप के स्थती कोटपन करने वाले संकेत हम तक पहुँचे वहीं यदी हम ध्यान नहीं देते हैं, किस तरह के फर्टी राइजर का उप्योग कर दे हैं आजकर एक शब चल पड़ा है, और्गेनिक फार्मिंग, उसकी तरफ ध्यान नहीं देते हैं, रासाइनों का उप्योग करके, धर्टी की गुरुवरा कोई नश्ट नहीं करते हैं, बलकि उससे उपजने वाले कई खाद्य पदार्थ हमारे स्वास्ते पर भी प्रथिकूल असर डालते हैं, तो उससे संबने भी एक प्रस्तुती मध्यप्रदेश के एक कारिक्रम में युवाओं द्वारा देखते हैं उसका ये अंश्ट और मेंक्वाद घ्सके वाल्ड रखनर्बड टर भी जरी घट हैं झाल-ठायरे स्वाद के लिए चेखते हैं झाल मैं हजारों साल से बिना रुके बिना ठके आप सभी का बच्चों की तरह पालन पोशन कर रही हूं मैं तब भी थी जब आप लोग नहीं थे और मैं तब भी रहूंगी जब आप लोग नहीं रहेंगे पर अब ऐसा लगता है कि मैं ठक रही हूं आपकी धर्तिमा ठक रही है रसायनों का छड़क आप रासायने खाद और इन सब के कारण पानी एवब हवा में जहरीला बन यही कारण है कि मैं ठक रही हूँ क्या आप जानते हैं कि इन रसायनों के जहरीले बन से मेरी मिट्टी वैसे ही जलती है जैसे आपके शरीर पर कोई तेजाप डाल दे लगता है मेरे बंचों को मेरे दुख का अंदाजा नहीं है मेरी मिट्टी पंजर हो रही है यह रसाय मेरी मिट्टी के उपचाओ पन को खट्प कर रहे है और और उसमें पाए जाने बाला नवक मेरे शरीर पर मिर्च की तरह जल रहा है मेरी फसलों की पैदावार कम हो रही है मैं धीरे धीरे और ठक रही हूँ लेकिन लेकिन अब मुझे याद आता है कि पहले मैं बहुत सुन्दर थी बहुत प्रसन्न थी हमेशा हस्ती थी मुझे अब भी याद है मैं तुम्हारी मा सुन्दर क्यों न होती मुझे तु सुन्दर होना ही था क्योंकि बीते जमाने में आप मेरे बच्चे ही तो अपनी मा के रखवाले थे आप लोग प्राकृते खेती करते थे और फिर हमारी सभेता में तो प्रार्थनावी धरती कल्यान की है ओम द्याव शांति ही अंतरिक्षः शांति ही फित्विय शांति ही ओशधया ही शांति ही बनस्पतय ही शांति ही ओम शान्ति ही शान्ति ही शान्ति ही बंजर बंटी बंजर मिट्टी और भितपती धर्ती कहें पुपार के हजारों साल से मनुष्य धर्ती की गोद में रहता आया है लिकिन आज मैं आपसे पूछती हूँ कि आपने इसके बदले धर्ती मा को क्या दिया यह जहरीले रसायन वह प्राकृतिक खाद जो मिट्टी को बंजर कर रहे हैं उर्वरक्ता को बरबाद कर रहे हैं आप अच्छी पैदावार के लालच में जो रासायने खाद अपने खेतों में डाल रहे हैं वो अभी तो लाब देगी लेकिन लंबे समय में उसी रासायने खाद का नुकसान भी है. रासायने खाद जहर समान है. और तो और फसलों में पानी की खबत भी बढ़ गई है. जिससे खेती की लागत बढ़ रही है. और पानी का सर्थ जमीन के काफी नीचे जा रहा है. बच्चों, मैं तुम्हारी माँ हूँ. मैंने तुम्हें सुक से जीदे के लिए पर्याप संसादन दिये हैं. पर तुम्हारे लालच के पूर्ती के लिए नहीं दिये. ऐसा लगता है कि थोड़ी सी अधेक पैदावार और अपने लालच के लिए आप सब अपनी अगली पीड़ी, अपने बच्चे के भविष्य के बारे में सोचना फूल गये हैं. सोचो, चाह तुम अपने बच्चों को ऐसे खेट देना चाहते हो, जो बंजर हो. अभी न संभले मेरे बच्चे तो फिर तुम पच्चताओगे नेचुरल फार्मिंग न हुई तो हाथ धरे रह जाओगे मा का शोशन कौन है करता, कौन है मिटी सहर सभरता, जब से जैवित खाद को जोड़ा, खुशाली से नाता तोड़ा अभी न संभले मेरे बच्चे तो फिर तुम पच्चताओगे, तो फिर तुम पच्चताओगे लेकिन धर्ती मा आपको सुरक्षित और प्रसन्य रखने का उपाय क्या है? एक ही उपाय है, धर्ती एक, परिवार एक, भविष्य एक, इस मूल मंत्र को आत्मसाथ कर लो, प्राकृतिक संसाधन को बचाओ, प्राकृतिक खेती को अपनाओ, और परंपरागत दीसे पद्द बीजामृत, पंचगव्य, गोमूत्र छाज का उप्योग करो, ताकि मिट्टी की उपादक्ता बनी रहे, याद रखना, मैं माटी हूँ, मा होना मेरे नाम में बसा है, पोशन करने के लिए ही मैंने जन्म लिया है, करोणों सालों तक धर्ती पर, सांसों की डोर आगे जब सबका, तभी मैंने संतुष्ठी पाई, वो मा हूँ मैं सबकी, जिसने जन्न न दे कर भी, जीवन संभव बनाया, अन्न दाता मेरे पुत्र किसान, तुमने ही तो इसमें मेरा साथ निभाया, दिन राज सीच पसीने से मुझको, हर मू तक रोटी पहुचाई, जब तु जयाली बनकर मुसकाई, मिट्टी बंजर होने से, या धर्ती के नुकसान से, किसी एक देश, एक द्वीप, एक समाज, या एक धर्म का नुकसान नहीं है, बल्कि सभी का है, क्योंकि सभी आपस में बंधे है, धर्ती की शिंखला टूटी, माला टूटी, सब बिखर धर्ती की परिवार के जैसी, सब का भविश्य है के बले जीवन पत की माला ए, हीरा मालिक बन्ना मोटी, माना सब के रूप अने अर बचेगे धरते सब बचेगे, जीवन पत की माला ए, अरे जीवन पत की माला ए वाइड अंगल विद अशोक व्यास का ये अंक समर्पित था भारत को और आने वाले महीने में हम बहुत सारी महुत सब के क्रम में आये हुए अगस्त के महीने में विशेश करके भारत किंड्रित रहेंगी हमारी प्रस्तुतियां तो आपसे विशेश रूप से हमारे साथ जुड़े रहने का अनुरोध करते हुए बहुत सारी मंगल कामना होके साथा आपारश हो क्यास्वाद्